नमस्कार, मैं doctor Siddharth Turkar, medical oncologist, NHMMI cancer care से। आज हम बात करेंगे gastric cancer, जिसे सामान्य भाषा में Stomach cancer या पेट का कैंसर भी कहा जाता है। Stomach cancer दुनिया में कैंसर के 5 प्रमुख प्रकारों में से एक है। Stomach cancer पुरुषों में दुनिया भर में होने वाली कैंसर के कारण होने वाली मौतों का दूसरा सबसे प्रमुख कारण है। Stomach cancer की सबसे खतरनाक पहलू ये है कि ये बीमारी के शुरुआती लक्षण पता नहीं लग पाते और जब ये पता लगता है तो पेशेंट की बीमारी एडवांस स्टेजेस में पहुंच चुकी होती है। इसके सामान्य लक्षण ये हो सकते हैं: लंबी समय से पेशेंट को जी मचलना या उल्टी की शिकायत होना, भूख कम लगना, वज़न का कम होना, उल्टी में खून आना, मल में खून आना, कमज़ोरी लगना, सांस का फूलना या फिर पेट का फूला रहना। ज़रूरी नहीं है कि ये सारे Symptoms होने के बाद पेशेंट को पेट का कैंसर ही हो। इनके बाद डॉक्टरी जांच होना ज़रूरी है ताकि पता लग सके कि ऐसी कोई बीमारी तो अंदर पनप नहीं रही है। Stomach cancer की संभावना उन लोगों में ज़्यादा होती है जो नमक का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं या फिर पैकेज्ड फूड का सेवन बहुत ज़्यादा करते हैं। इसकी संभावना उन लोगों में भी ज़्यादा हो सकती है जो तंबाकू या शराब का सेवन बहुत ज़्यादा करते हैं। एक प्रकार का इन्फेक्शन H. Pylori, इस इन्फेक्शन के साथ भी इसके कैंसर का रिस्क काफ़ी बढ़ जाता है। ज़्यादा मोटे लोगों में भी इस बीमारी का ज़्यादा इंसिडेंस पाया गया है। इस बीमारी का पता लगाने के लिए एंडोस्कोपी की जांच की जा सकती है। इसके अलावा कंप्लीट स्टेजिंग के लिए CT scan, MRI scan या PET CT scan भी किया जाता है। इसके इलाज के लिए Chemotherapy, surgery और radiotherapy का इस्तेमाल किया जाता है। सामान्यतः पेशेंट में Chemotherapy के द्वारा बीमारी को छोटा किया जाता है और फिर surgery द्वारा इसे निकाल दिया जाता है। surgery के बाद या फिर कई बार Chemotherapy के साथ कुछ केसेस में रेडिएशन थेरेपी का भी इस्तेमाल किया जाता है। इस बीमारी के जोखिम को कम करने के लिए धूम्रपान ना करें, शराब का सेवन ना करें, प्रोसेस्ड फूड का सेवन कम से कम करें और अधिक से अधिक मात्रा में हरी सब्जी और फलों का सेवन करें। धन्यवाद।